नमस्कार दोस्तों वेलकम टू देव MTR फैनली आज आज आपके सामने है 2022 की न्यू लाउंच बजाज पलसर N60 डूल चैनल ABS के साथ और दूसरी तरफ है दोस्तों बजाज पलसर N250 डूल चैनल ABS के साथ आज इस वीडियो में मैं दौनो बाइक का डेटेल कमबे रीजन करने वाला हूँ कि दौनो बाइक में आपको क्या-क्या अलग तीचर्स देखने को मिलते हैं पावर और परफॉर्मेंस कैसी है सबसे पहले कीमत की बात करें तो N60 की ओन रूर कीमत है दौनो बाइक में आपको Same-to-Same Mirror मिलते है इसके साथी N60 वाली बाइक में आपको Halogen Indicator मिल जाते है नॉर्मल Bulb के साथ जबकि N250 वाली बाइक में आपको LED Indicators मिलते है इसके साथी यहाँ पर आपको LED DRL मिल जाते है नीचे में आपको Y Functional LED Projector का Setup मिल जाता है मिल जाती है जब कि N250 वाली बैक में भी आपको सेम LED DRL मिल जाते हैं नीचे में आपको Y functional LED प्रोजेक्टर का नीचे में सेटम मिल जाता है दौनों बैक की जो headland की जो design है वो यहाँ पर आपको सेम मिलती है सेम switches के इस साथ में दोस्तों दोनों में सिर्फ indicator का फर्क दिया गया है front section में N160 के mudguard की बात करें तो dual piece में इसका mudguard मिलता है यहाँ भी आपको N250 में भी आपको dual piece mudguard मिलता है इसके साथी N250 के आगे वाले wheel area की बात करें तो यहाँ पर आपको 300 mm diameter की disc मिल जाती है इसमें आपको dual channel ABS breaking system मिल जाता है यहाँ पर आपको 300 mm की disc के reflector मिल जाते हैं और क्रेमेका के यहाँ पर आपको calipers और 100 Y80 section के tube left star मिल जाते हैं 17 inch के black color के अलोबील के साथ Pulsar N250 का आगे वाला जो suspension है यहाँ पर आपको 37 mm के साथ टेली सकॉपिक वाला suspension दिया गया है जबकि अगर हम बात करें बजाज Pulsar N160 के बारे में तो इसमें भी आपको dual channel ABS का option मिल जाता है 300 mm की यहाँ पर आपको disc मिल जाती है क्रेमेका के calipers मिल जाते हैं 180 सेक्षन का यहाँ पर आपको ट्यूबलेश टायर मिलता है 17 इंच के black color के अलोबील के साथ और N160 का भी जो suspension है आगे वाला यहाँ भी आपको 37 mm का टेली सकॉपिक मिलता है दोनों बाइक की मीटर कंसोल की बात करें तो पलसर N160 में आपको digital प्लस एनलोग मीटर कंसोल दिया गया है जिसके साड में आपको oil इंडिकेटर चेक इंजन की लाइट बैट्री की वार्निंग साइड इस्टन की वार्निंग turn indicator घडी लाइट की वार्निंग मिल जाती है rppm मिल जाता है यहाँ पर आपको गिर इंडिकेटर मिल जाता है सपीडो मीटर डिजिटल फिल कोज मिल जाता है ओड़ो मिटर टरं मिल जाती है ओपर में आपको आरिअम लिमिट्ट की एक इंडिगेंस लिट मिल जाता है है और यहां पर आपको डिस्प्लैी में रियल टायम मॉइलिज इंडिगेंटर मुल जाता है इहां वार आपको लिएकस्टू मिलती है बो है इसकी इंजिन हीटिंग टेम्परिचर की लेड़ जो आपको Ti5 में नहीं मलती है आपको रएंट मिटर मिल जाता है स्पीडो मीटर और आपको ओड को मिल सकति है ओउपर में आपको देखें तो यहाँ पर आपको ABS Turn Indicator और Gear Neutral Indicator मिल जाता है, Top Speed की बात करें, तो बजाज Pulsar N250 में आपको 150 km पर दिघंटे के आसपास Top Speed मिल जाती है, After First Servicing के साथ दोस्तों, अगर हम बात करें, बजाज Pulsar N60 की Top Speed के बारे में, तो उसमें आपको 120 km पर दिघंटे के आसपास Top Speed मिलके, यहाँ पर आपको सेम स्विचेस मिल जाते हैं, दोनों ही बाइकों में, स्विचेस में आपको कोई भी अंतर देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, Pulsar N60 में आपको USB Mobile Charging का Port मिल जाता है, और यहाँ पर आपको 14 लीटर का बड़ा सा Fuel Tank मिलता है, ग्रे कलर के स्टीकर और Metal Body और Fiver Body मिल जाती है, Pulsar का 3D में Logo मिल जाता है, क्रोम के साथ, जबकि N250 वाली बाइक में भी आपको Pulsar का 3D में Logo मिलता है, ग्रे कलर के स्टीकर मिल जाते हैं, और इसके साथ यहाँ भी आपको USB Mobile Charging का Port मिलता है, दौनों के Rear Wheel Area की बात करें, तो N60 में आपको 230 mm की डिस्क मिल जाती है, ABS के साथ और 130-70-70 के ट्यूबलेश टैर मिल जाते हैं, 27 इंच के Black Color के एलोबील के साथ यहाँ पर एक बड़ा सा टायर हगर मिल जाता है, Mono Socks Nitrox Suspension मिल जाते हैं, 130 mm का पीछे वाला टायर जो है, वो काफी वैड़ काफी चोड़ा है, N250 में भी आपको 230 mm की डियर में डिस्क मिल जाती है, ABS के साथ बड़ा सा Mud Club मिल जाता है, टायर हगर मिल जाता है, और यहाँ भी आपको 130-17 का ट्यूबलेश टायर मिल जाता है, और यहाँ भी आपको Nitrox Mono Socks टायप का Suspension मिल जाता है, दोनों बाइक की एकजोस्ट के बदलाव की बात करें, तो N250 में आपको Twin Barrel टायप का यहाँ पर आपको एकजोस्ट मिल जाता है, जो की Full Metal Body के साथ दिया गया है, जैसा कि यहाँ से आप इसको देख सकते हैं, इसके साथ ही अगर हम बात करें Pulsar N60 के बारे में, तो इस बाइक में आपको Under Valley एकजोस्ट मिल जाता है, तो आपको इसके एकजोस्ट का साउंड कैसा लगा, चेक आउट करके बता सकते हैं, और अब मैं आपको N250 के इनजन के और इसके एकजोस्ट के साउंड को चेक आउट करा देता हूं, तो दोसो Pulsar N250 का जो एकजोस्ट का जो साउंड है, थोड़ा सा हैबी है compare to N160 तो चलिए बात करते हैं दोनों बाइक के real tail light section के बारे में तो यहाँ पर आपको N160 का sticker मिल जाता है और यहाँ भी आपको N250 का sticker मिलता है दोनों में आपको same color के sticker मिलते हैं seat comfort की बात करें तो यहाँ पर आपको split seat मिल जाती है N160 में पलसर की बेजिंग के साथ 795 mm की seat add मिल जाती है जबकि अगर हम बात करें N250 के बारे में तो यहाँ भी आपको split seat मिल जाती है दोनों का जो seating comfort है same मिल जाता है दोनों में आपको 795 mm की seat add मिल जाती है इसके साथी N160 के पीछे की तरफ चलें तो यह बैक देखने में भी काफी sporty लगती है यहाँ पर आपको split type के grab rail मिल जाते है same यही चीज आपको pulsar N250 में भी same देखने को मिल जाती है और pulsar N160 के tail light section की बात करें तो split LED tail light मिल जाती है crystalline type की जो की देखने में काफी unique और stylist लगती है same यही चीज यहाँ पर आपको N250 में भी मिल जाती है same दोनों में आपको tail light मिल जाती है दोनों bike के पीछे के अंतर की बात करें तो इस N250 वाली bike में आपको पीछे में LED type के indicator मिल जाते हैं इसमें आप अलग से बाद में भी केके लगवा सकते हैं इसके साथी two piece यहाँ पर आपको engine call मिल जाता है इसमें 162.82 CC का oil cooled forest rock 2 valve FI engine दिया है जो 16 PS की power देता है 8,750 rpm और 14.65 Nm का torque generate करता है 6,750 rpm पर 165 mm की ground clearance मिल जाती है दोनों के सबसे बड़े अंतर की बात करें तो N160 का जो radiator cooling system है वो यहाँ पर आपको थोड़ा साथ छोटा मिलता है compare to N250 के मुकावले N250 के engine की तरफ चले हैं तो यहाँ भी आपको DTSI Twin Spark की branding मिल जाती है only selfish start के साथ यह बायकाथ यह में केके start का कोई भी option नहीं दिया गया है two-piece engine call मिल जाता है 162 से 64 kg का curve weight है engine की बात करें तो 249.07 CC का oil cooled forest dog 2 valve FI engine दिया है जो 24.5 PS की power देता है 8,750 rpm और 21.5 Nm का torque generate करता है 6,500 rpm पर सबसे बड़े बदलाब की बात करें तो N250 का जो radiator cooling system है N160 के comparison में काफी बड़ा मिल जाता है जैसा कि यहां से आप इसको देख सकते है N160 का जो curve weight है बो है 154 kg दोनों में 6 kg का फर्क है बजाज Pulsar N250 में आपको 5 gear का manual setup मिलता है इसमें आपको 5 gear मिलते है side stand के उपर आपको engine cut off का sensor मिल जाता है mileage की बात करें तो यह बाइक आपको 30-35 का आसानी से mileage दे देती है यहां भी आपको open chance set cover, adjustable footrest मिल जाते हैं company fitted black color का sardi guard मिल जाता है जबकि अगर हम बात करें Pulsar N160 के बारे में तो इसमें भी आपको 5 gear का manual setup मिल जाता है 5 gear मिल जाते है, side stand के उपर आपको engine cut off का sensor मिल जाता है manage stand भी मिल जाता है, mileage की बात करें तो यह बाइक आपको 40-45 km पति लीटर का आसानी से mileage देती है तो अब बात करते हैं कि दोनों में से आपको कौन सी bike लेनी चाहिए अगर आपका budget कम है और आप एक ज़्यादा mileage वाली bike लेना चाहते हैं 160cc के अंदर तो Pulsar N160 आपके लिए एक अच्छा option सावेत हो सकती है अगर आपको ज़्यादा power performance चाहिए तो आप N250 में भी जा सकते है इस bike को खरीदने के लिए आप रोल्टा बजाज VIP रोड कॉलकता सोरूम में विजट करें सोरूम की सारी जनकारी आपको वीडियो के description box में मिल जाएगे